नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation News. मैं हूं आपके साथ खुशबू सांघवी। कोरोना का जो रफ्तार है वो लगातार जारी है। हालांकि राहत की बात यह है कि जो कोरोना की संख्या है, जो रफ्तार है, अब उसमें कमी देखी जा रही है। जो आंकड़े हैं वो पहले के मुताबिक अगर बात कर ले तो उसमें जो है वो कमी देखी जा रही है। आज जो स्वास्थ्य विभाग की तरफ से अपडेट जारी किया गया है उसमें जो कोरोना के जो टोटल केसेस हैं वो 541 हैं। वहीं अगर टॉप तीन जिलों की बात कर ले तो पटना, अररिया और मुंगेर, ये तीन जो ज़िले हैं जो सबसे टॉप पर हैं। पटना की अगर बात कर ले तो अंठानवे मरीज मिले हैं, वहीं मुंगेर में 35 और अररिया में जो है वो 31 मरीज मिले हैं। अब आपको बताते हैं कि जो स्वास्थ्य विभाग की तरफ से अपडेट जारी किया गया है उसमें बिहार के अन्य जिलों में क्या कुछ स्थिति पाई गई है। अरवल की बात करें तो यहाँ आठ मरीज मिले हैं। वहीं औरंगाबाद की बात कर ले तो चौदह, बांका में तीन, बेगूसराय में एक, भागलपुर में चौदह, भोजपुर में तीन, बक्सर में छः, दरभंगा में तीन, ईस्ट चंपारण में पंद्रह, गया में तेईस, गोपालगंज में सात, जमुई में सात, जहानाबाद में बारह, कैमूर में दो, कटिहार में ग्यारह, खगड़िया में तीन, किशनगंज में सात, लखीसराय में दस, मधेपुरा में चौबीस, मधुबनी में बाईस, मुजफ्फरपुर में चौबीस, नालंदा में नौ, नवादा में बारह, रोहतास में सत्रह, सहरसा में उन्नीस। वहीं अगर समस्तीपुर की बात करें तो वहाँ पे सोलह मरीज पाए गए हैं। वहीं शेखपुरा में पाँच, सीतामढ़ी में दस, सिवान में एक, सुपौल में चार, वैशाली में तेरह, वेस्ट चंपारण में सत्रह मरीज मिले हैं। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जो ताज़ा अपडेट जारी किया गया था उसमें बिहार में जो टोटल कोरोना के केस हैं वो 541 है। वहीं अगर बिहार में टोटल मरीजों की संख्या की बात कर ले तो दो लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ पाँच है। वहीं अगर एक्टिव केसेस की बात कर ले बिहार में तो सात हज़ार पाँच सौ इकतालीस मरीज मिले हैं। और यहाँ पे खुशी की बात तो यह है कि जो बिहार में कोरोना का रफ्तार है उसमें तो कमी देखी ही जा रही है, साथ ही साथ जो रिकवरी रेट है वो छियानवे प्रतिशत जीरो चार पहुँच चुका है, जो कि बिहार के लिए बहुत ही खुशी की बात है, क्योंकि किसी भी अन्य राज्य में बिहार जो है कोरोना के रिकवरी रेट के मामले में सबसे आगे चल रहा है। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए Nation News के साथ। नमस्कार।